हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम गाइस। ध्यान रखने कुछ ज़रूरी बातें हैं। नंबर वन, पराठे बनाते वक्त अगर आप उबला हुआ एक आलू आटा में मिला देते हैं तो इसमें पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। नंबर टू, पकौड़े सर्व करते समय अगर आप इनके ऊपर चाट मसाला छिड़क कर सर्व करते हैं तो इससे इसका स्वाद दोगुना हो जाता है। नंबर थ्री, राई में अगर हींग ज़ीरा भून कर डालने के बजाय हींग और ज़ीरे का तड़का भी लगाया जाए तब पर भी अच्छा ही बनता है। नंबर फोर, पकौड़ियाँ बनाते वक्त अगर आप इसके घोल में एक चुटकी अरारोट और थोड़ा सा गर्म तेल मिला दें तो इससे पकौड़ा कुरकुरा और टेस्टी लगता है। नंबर फाइव, कढ़ी में जब तक एक उबाल ना आ जाए तब तक इसे चलाना चाहिए, नहीं तो ये अंदर में चिपक जाएंगे। नंबर सिक्स, नूडल्स पानी में नमक डालकर बनाएं और फिर इसे निकालने के बाद उन्हें ठंडे पानी से धो लें, इससे नूडल्स आपस में नहीं चिपकते। नंबर सेवन, पराठे या पूरियाँ घी के बजाय अगर बटर में बनाए बनाया जाए तो ये और भी स्वादिष्ट बनेगा। नंबर एट, अगर आप कच्ची सब्ज़ी को सलाद के तौर पर सर्व करना चाहते हैं तो एक बार इसे पोटाशियम मैंगनेट से अच्छी तरीके से धो लें सर्व करने से पहले। नंबर नाइन, छेना फाड़ने के बाद उससे निकला हुआ पानी पानी है फेंके नहीं, इसका इस्तेमाल रोटी या पराठे का आटा गूंदने के लिए करें, इससे पराठा और रोटी मुलायम बनेगी। नंबर टेन, पुरानी या बासी ब्रेड को पीस कर एयर टाइट डिब्बे में रख लें, इससे इसका इस्तेमाल कटलेट या कबाब बनाने में करें, ये टूटेंगे भी नहीं और स्वादिष्ट भी बनेंगे। नंबर इलेवन, किसी भी ग्रेवी को स्वाद बढ़ाने के लिए प्याज भूनते वक्त उसमें आधा छोटा चम्मच चीनी डालें, जिससे चीनी पिघलकर ग्रेवी को अच्छी कलर देगी और स्वाद भी बढ़ेगा। नंबर ट्वेल्व, पूरियों को बेल कर पहले 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख दें, इससे ये फ्राई करते वक्त ज़्यादा तेल नहीं सोखेगी। नंबर थर्टीन, चावल बनाते वक्त इसके पानी में एक चम्मच घी और कुछ बूंदे नींबू के रस भी डाल दें, इससे चावल खिले खिले बन बिल्कुल सफ़ेद बनेंगे। नंबर फोर्टीन, सूजी का हलवा भूनते वक्त इसमें आधा चम्मच बेसन भी मिला देने से हलवा का टेस्ट अच्छा बनता है।
नंबर फिफ्टीन, किसी ग्रेवी में अगर तेल या घी ज़्यादा हो जाए तो उसे थोड़े देर के लिए फ्रीज़र या फ्रीज़ में रख दें। इससे इसका तेल ऊपर जम जाएगा और आप इसे आसानी से निकाल कर फेंक सकते हैं। बाद में अपनी डिश को सर्व करने से पहले दोबारा गर्म कर लें। नंबर सिक्सटीन, अगर ये बार, अगर हर बार भिंडी चिपचिपा बनती है तो इसे पकाते वक्त कुछ बूंदें नींबू के रस भी डाल दें, इससे इसका चिपचिपापन बंद हो जाएगा। नंबर सेवनटीन, धनिया पत्ता का डंठल तोड़कर इसके पत्ते को किसी भी बंद वाले स्टील के कटोरी में रखकर फ्रीज में 10 से 15 दिन तक स्टोर किया जा सकता है। नंबर एटीन, अगर दाल बनाते वक्त सीटी के बाहर दाल ज़्यादा निकल रहा है तो आप पहले ही कुकर के अंदर दाल के साथ तेल या कोई स्टील की कटोरी रख सकते हैं, इससे दाल बाहर ज़्यादा नहीं निकलेगा। नंबर नाइनटीन, फ्रीज मिर्ची को स्टोर करने के लिए उसका डंठल तोड़कर किसी बंद डब्बे में रख कर फ्रीज में रख दें, इससे मिर्ची बेहद लंबे टाइम तक ताज़ी रहेगी। नंबर ट्वेल्व, गरम रोटियों को कैसर कैसरोल में रखने के साथ आप उसमें एक अदरक का एक छोटा टुकड़ा डाल दीजिए, इससे रोटी जल्दी ख़राब नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी इन्फॉर्मेशन वीडियो कैसी लगी? अगर आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो की वीडियो देखने के लिए मुझे कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़ guys, bye bye, thanks for watching.